वेल्कम बैक तो माई चनल आज हम आए हुए हैं ग्लोबल बजाज जो की स्टकॉंडली में है और हम रिव्यू करेंगे बजाज एवेंजर का 160 स्ट्रीट जो आपके सामने हैं रेड कलर में जैसे की जानते हैं बहुत एक कमफोटेबल क्रूजर बाइक है यह और इसका एक इसकी अगर टाय साच की बात करें तो 1990 17 सेक्शन का ताय है 17 इंच के अलव बिल के साथ और यह इचे डियरल और हैलोजन हेडलाइट के साथ है इंडिकेटर नॉर्मल हैलोजन के साथ इसका लुक कम्प्लीट 220 क्रूजर के साथ जैसा ही है बस इंजन में डिफरेंस है इसकी इसकी पावर की बात करें तो DTSI एंजन है 160 CC का जो की 15 PS पावर जेनरेट करता है और 13.7 NW टॉक और इसकी मैलेज की बात करें अप्रॉक्स 40-45 km पी फो मिल जाएगा हाईवे में यह इसका रेयर लुक अलोजन में आता है एल नाइट और लीडि इसका रेयर टायर जो की 15 इ है आपका 136 90 15 इंच इसका RLP जो की टॉप प्रोटेक्शन दिया हुआ है इसमें सिंगल चैनल ABS इसका ओन-उफ जैसे जानते हैं यहां से यह ओन-उफ होता है यह ओन-उफ होता है यह इसका मीटर जो की एनलोग में है छोटा सा एक डिजिटल क्योंकि ट्रिप के साथ लिए इसमें एक सिंगल डिप और ओदो मेटर दीखे आपको यह इसका स्विच कि हुआ है इसको आप दिया लेंड तन पर्का सबक्ते हैं इस एल इसका स्विच कंसोल जो कि नॉर्मल दिया गया कोई चीजिस नहीं है कि बिल कॉलिटी बहुत ही अच्छे पिटन फिनिस 5-speed gear है इसका साइज स्टेंड जो कि इंजिन कट आप सेंसर के साथ है सेंटर स्टेंड इसका सारी गार्ड गार्ड जो कि इंस्टॉल हुआ अधर टाइम आप डिलिवरी ओपें चैन के साथ आता है इसमें आपका टायर स्ट्रेशर और यह सब लिया हुआ है इसमें एक लांग ड्राइब के लिए बहुत ही कमफर्टेबल कुरूज आ रही है 160 स्ट्रीट इसकी एक्सोरूम की बात करने तो लगबग 1.12 लाग है और और डेली में इसका 1.36 के असपास होगा स्टेट वाइज आपका जो भी रोट टेक्स बगरे लगेगा आप जिस्टी स्टेट में है वहां जाके एक बात कर सकते हैं डेली में इसका एप्रॉप्स 1.36 लैक है इसका रेट कलो है तो फ्रेंड यह छोटा सा एक रिव्यू था बजा स्ट्रीट 1.60 प्लीज अगर आप मेरे चैनल में लाए है तो मेरे चैनल को लाइट शेर और सब्सक्राइब कीजिए और इचे लिए बेल के आपको हिट कीजिए थाकि मेरे आने वाले वीडियो इसकेंड थैंक्यू